Hello friends, welcome to my new blog. तो फ्रेंड्स, आज की जो हमारी ब्लॉग है, हम लोग जा रहे हैं दर्शन के लिए एक मंदिर में। और ये जो टेम्पल है ये बहुत ही कारणों से फेमस है और हर कारण के बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे, तो लास्ट तक हमारे वीडियो में जरूर बने रहें। तो ये जो टेम्पल है माता मुंडेश्वरी का टेम्पल है, जो हमारा पड़ता है तिवारा हिल में और ये पड़ता है बिहार के कैमूर ज़िले के भगवानपुर सिटी में। तो इसकी जो फेमस ये है कि इस मंदिर में ऐसा माना जाता है कि किसी भी बकरे की अगर बलि दी जाती है तो उसकी जान नहीं जाती है। और ये जो टेम्पल है हमारा गुप्त वंश में बनाया गया <coughs> टेम्पल है। और ये जो टेम्पल है पूरी की पूरी स्टोन की बनी हुई है। और ये जो इस टेम्पल की आकृति है, डिजाइन है, वो ऑक्टागोनल है, मतलब अष्टभुज साइज का हमारा टेम्पल है और पूरा का पूरा चट्टान से बनी हुई है। इस टेम्पल की इतनी प्रसिद्धि है कि हर वक्त लोग यहाँ पे माता के दर्शन करने आते हैं, अपनी मन्नतें पूरी करने आते हैं। जिनकी भी मन्नतें पूरी हो जाती है माता के फिर से दर्शन करने आते हैं। आप देख सकते हैं कि चारों तरफ स्टॉल लगी हुई हैं, दुकानें सजी हुई हैं। अब हम लोग धीरे धीरे माता के मंदिर की तरफ बढ़ रहे हैं और देखते हैं कि माता की दर्शन हो पाते हैं कि नहीं, क्योंकि बहुत भीड़ लगे रहते हैं हर वक्त, यहाँ पे भक्तों के कतार होते हैं। तो ये रहे हम लोग हाय करते हुए पूछ रहे हैं एड्रेस, कैसे जाना है, क्या करना है। तो आगे हम लोग चलते हैं और देखते हैं माता मुंडेश्वरी का दर्शन हो पाता है कि नहीं। तो सारे लोग हम लोग रास्ते में हैं, बाकी सभी लोग दुकान लगा रखे हैं, अपनी जीविका पालन कर रहे हैं। बाकी लोग भी यहाँ से कुछ ना कुछ खरीद के ले जाते हैं। और ये हम लोग बढ़ चले हैं मंदिर के मुख्य द्वार की तरफ, जहाँ पे देख सकते हैं आप नारियल रखा हुआ है, प्रसाद रखे हुए हैं माता को चढ़ाने के लिए। जैसा कि जो नारियल होता है माता रानी का मुख्य प्रसाद माना जाता है। कुछ लोग फोटोग्राफी के लिए दुकान लगा रखे हैं। तो बाकी सारी चीज़ें हैं। ये रहा मंदिर का मुख्य द्वार। अभी लग रहा है कि कुछ आदेश लिखे हुए हैं कोरोना को देखते हुए। तो ये जो आदेश हैं तो हमें पता चला आके कि अभी कोरोना की वजह से, क्योंकि अभी जनवरी का लास्ट मंथ चल रहा है, तो अभी कोविड को देखते हुए मंदिर में ज़्यादा भीड़ ना हो, इसीलिए अभी उसको मेन एंट्रेंस को बंद कर दिया गया है। तो सभी लोग क्या कर रहे हैं, बाहर ही नीचे ही माता जी की मूर्ति को स्थापित करके उनका अर्चना वंदन कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं। तो हम लोग भी चलते हैं, प्रसाद चढ़ाते हैं माता जी को और देखते हैं आगे की प्रोसेस क्या होती है, फिर क्या क्या चीज़ें हैं, हर चीज़ देखेंगे डिटेल में, क्या है यहाँ का व्यू कैसा है, कैसा एरिया है, क्या क्या यहाँ पे कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है हमारा मेन गेट, जहाँ पे पहले से लिखा हुआ है कि अभी बंद है कोरोना को देखते हुए। बाकी सब सीढ़ियाँ हैं, क्योंकि जो माता जी का मंदिर है वो 600 फीट ऊपर है ज़मीन से, तो हमें सीढ़ियों से होकर जाना पड़ता है।
Hello friends, welcome to our new vlog. जैसा कि हम लोग अभी मुंडेश्वरी माता के दर्शन करने आए हैं, लेकिन कोरोना के वजह से देख सकते हैं अभी पूरा बंद है, इसलिए अभी हम लोग बाहरी दर्शन करेंगे, मुख्य द्वार पे नहीं जा पाएंगे। तो ये हमारे फ्रेंड है, अभी बाहर ही हम लोग दर्शन करते हैं। तो चलिए आइए प्रसाद चढ़ाते हैं, प्रसाद चढ़ाने वाले।
चलिए, जैसा कि आप देख रहे हैं कि प्रसाद ऊपर न जाकर प्रसाद नीचे चढ़ाया जा रहा है। ये भक्तों की कतारें यहीं पे लगी जा रही है, यानी मंदिर बंद होने के बावजूद भी देखिए भक्तों की अपार श्रद्धा कि लोग नीचे ही आ रहे हैं, लेकिन दर्शन करके प्रसाद यही चढ़ा। चलिए आगे देखते हैं क्या प्रोसेस है, आइए। चलिए आइए, चलिए प्रसाद चढ़ाने चलते हैं यहाँ प्रोसेस पर।
हाँ चलिए, जैसा कि फ्रेंड्स बहुत भीड़ लग चुकी है प्रसाद चढ़ाने के लिए यहाँ पे। बस हमारे दोस्त भी लाइन में खड़े हैं पूजा करने के लिए, माता का दर्शन लेने के लिए।
चढ़ावे गिरन भैया जूता पहन के।
देख सकते हैं चारों तरफ भीड़ है कि चारों तरफ देखिए इधर ही
बस ऐसे ही नहीं ठीक है, तुम चलो ठीक है।
तुम्हें जो नहीं पकड़
ये हम लोग आपको नहीं खाना है ना, ले लीजिए पहला तू ले पकड़ लगा थे हम जूता।
ये मुख्य द्वार है ऊपर जाने का, लेकिन अभी कोरोना की वजह से ये बंद है। सब लोग बाहरी प्रसाद चढ़ा रहे हैं। इधर इस साइड माता जी की पूजा हो रही है। बाकी इधर देख सकते हैं सारे फूल बिक रहे हैं, माला बिक रहे हैं, छोटे छोटे बच्चों के टॉयज बिक रहे हैं। बाकी सारी दुकानें स्टॉल्स लगी हुई हैं ताकि लोग कुछ ना कुछ यहाँ से यादें खरीद के ले जाएं अपने घर के लोगों के लिए। आप देख सकते हैं यहाँ पे तमाम चीज़ें बिक रही हैं। कुछ फोटोग्राफी के लिए जगह भी बनाए हुए हैं, सेल्फी के लिए, फोटोग्राफी के लिए। जैसा कि इधर देखिए, अगर किसी को अपना फोटोग्राफी करवाना है तो यहाँ पे आराम से करवा सकता है। बाकी इधर पूरा जंगल वाला एरिया है। इधर पूरा मतलब ये जो माता जी का मंदिर है कैमूर जिला में पड़ता है, हिली स्टेशन है और चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ है, हिली हिल है। बाकी सब लोग दर्शन करके सर पे माता जी का पट्टी बांध कर और सब लोग पूजा कर रहे हैं। बाकी ये हमारे दोस्त अभी पूजा कर लिए, प्रसाद हम भी लेते हैं प्रसाद। हाँ हमें भी प्रसाद खिलाइए। हाँ माता जी का प्रसाद खाना बहुत ज़रूरी है जी। इतने दूर से आए हैं, बस श्रद्धा थी कि माता जी का दर्शन हो जाए, लेकिन कोरोना की वजह से नहीं हो पाया। कोई बात नहीं, बाहर से ही हम लोग दर्शन कर लिए। बाकी आप देख सकते हैं कितनी भीड़ लगी हुई है, बहुत सारे लोग आ रहे हैं दर्शन के लिए। मौसम भी अच्छा हो रखा है। हाँ इधर फिर से एक फोटोग्राफी प्लेस है, इधर सारे लोग देखिए, इधर ये पूरा रास्ता है, ये पूरी रास्ते हैं जहाँ पे सारे लोग दुकान लगा रखे हैं, स्टॉल लग रखा है तरह तरह चीज़ों की। हाँ तो फ्रेंड्स अभी हम लोग फ़ोटो खिंचवाने जा रहे हैं। ये भैया हैं यहाँ के, फ़ोटो खींचते हैं बहुत अच्छे अच्छे। हाँ भैया दिखाइए अपना, देखते हैं कैसे कैसे किस्म के फ़ोटो खींचते हैं। देखिए यहाँ पे तमाम किस्म के फ़ोटो हैं, फैमिली के साथ खिंचवा सकते हैं, पार्टनर के साथ ले सकते हैं और अच्छे अच्छे से व्यू हैं, कहाँ कहाँ आप खींच सकते हैं।
भैया ये
तो ये भैया हाँ पूरा इनका ये मशीन ले रखे हैं, पूरा निकाल के तुरंत, हाँ तुरंत निकाल के ये दे सकते हैं, सारा मशीन इनके पास है।
ऑप्शन का तुरंत ही निकाल लेते हैं आप। 2 मिनट। और ये कैमरा है भैया निकॉन का, ठीक है।
और ये निकॉन का कैमरा है, अच्छा सा पिक आता है, सारा चीज़ बढ़िया है। तो चलिए हम लोग भी पिक निकलवाते हैं, देखते हैं।
आपका नाम क्या है?
हाँ भैया का नाम रामावत यादव है, प्रॉपर यहीं पे रहते हैं। इनका प्रोफेशन है ये फोटोग्राफी करना।
तो आप ले सकते हैं।
तो आप यहाँ पे फोटोग्राफी भी करा सकते हैं, अपने साथ यादें भी ले जा सकते हैं। तमाम लोग जैसे देख रहे हैं इधर आके फोटोग्राफी करवा रहे हैं। तो चलिए हम लोग भी फटाक से अपना फोटोग्राफी करवाते हैं, फिर आगे मिलते हैं।
A few moments later.
दोस्तों हम लोग फोटो तो खिंचवा लिए भैया से, अब ये निकाल रहे हैं। देखिए इनके छोटे से मशीन से कैसे अभी धीरे धीरे निकलना स्टार्ट होगी सबकी पिक। देखते हैं कैसा आया है। हाँ अभी ये थोड़ा सा अंदर ही रुक गया, धीरे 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 प्रोसेसिंग ले रहा है, प्रोसेस में है। तो आप भी अगर यहाँ आएँ तो ज़रूर अपने साथ यादें लेके जाएं, एक आध फ़ोटो क्लिक करवा के जाएं, या तो ग्रुप में हो तो ग्रुप में ले लें। जैसा कि देख सकते हैं सबकी एकदम HD quality की पिक निकल के आ रही है, एकदम अच्छी सी। हाँ अब ये फ़ोटो वाले भैया अब उसको अच्छे से पैक करेंगे प्लास्टिक के अंदर।
नहीं पैर कहाँ पैर खराब हो गया?
हाँ अब ये देखिए।
वो से का मतलब
तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हम लोग के सारे फ्रेंड के साथ पिक आ रखा है। जैसा कि इन्होंने तुरंत पिक निकाल के देख दिया और अच्छा सा है, और पीछे का व्यू भी अच्छा है। बाकी और सारे पिक्स हम लोग निकलवा रहे हैं ताकि सब फ्रेंड्स के पास एक एक पिक हो जाए।
जगह जब घर बना ले ना तो हल्का।
तो फ्रेंड्स फाइनली हम लोग दर्शन करके अब घर की तरफ रवाना हो चुके हैं। अगर आपको हमारा ये ब्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.